Hello everyone, welcome back to my channel. मैं Dr Ranjana Gupta आज B.Sc सेकेंड ईयर की सीरीज में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक शुरू करने जा रही हूँ, और वो टॉपिक जो है हमारे बायोस्टैटिस्टिक्स का है, that is calculation of mean. तो उसमें आप थोड़ा सा यदि फोकस करेंगे या थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको इजीली वो समझ में आएगा। तो चलिए डिस्कस करते हैं आज का टॉपिक, जिसके बारे में मैंने आपको बोला था कि आज मैं थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक स्टार्ट करने जा रही हूँ, that is calculation of mean. तो मीन जिसे हम हिंदी में माध्य भी बोलते हैं, तो उसकी कैलकुलेशन देखते हैं कैसे करते हैं। तो सबसे पहले कोई भी कैलकुलेशन मीन्स गणना, गणना करने के लिए हमें डाटा को आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है। मीन्स हमारे पास जो आंकड़े हैं, डाटा है, वो किस तरह का है, क्योंकि मीन मीन्स माध्य, मतलब यहाँ हम माध्य की गणना करेंगे। और माध्य की गणना करने के तो मैंने सबसे पहला पॉइंट यहाँ मेंशन इसीलिए किया, एनालाइज दी डाटा, मतलब हम डाटा का जो हमारे पास आंकड़े हैं उनका विश्लेषण करना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर हम आंकड़ों को पहचान कर ही बता सकते हैं कि हाँ जो कैलकुलेशन है उसके लिए हमें कौन सा मेथड यूज़ करना है, कौन से तरीके से हम उसकी कैलकुलेशन करेंगे। बहुत सिंपल तरीका है इसमें उसको आइडेंटिफाई करने का। तो सबसे पहले मैंने यहाँ डाटा को जो है दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक है अनग्रुप डाटा और individualseries. Means single data हमारे पास है, अनग्रुप, कोई ग्रुपिंग नहीं है वहाँ पर, समूह में नहीं है वो data. Each data, each data is individual, अपने आप में सिंगल है, ठीक है। When only variables are given, जब केवल चर, जो वेरिएबल्स होते हैं चर, केवल हमें चर दिए गए हैं। मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पे दिया है फोर नाइन फिफ्टीन, ये जो वैल्यूज़ दिए हैं, मतलब हमें इनकी कोई फ्रीक्वेंसी नहीं दी कि मतलब ये डाटा जो, तो मीन्स हम इनको ये मान के चलेंगे जो यहाँ पर जो डाटा है उन सब का जो फ्रीक्वेंसी है वो वन है। हर डाटा अपने आप में इंडिविजुअल है। जैसे अब इसी तरह जो ग्रुप डाटा है, when variables and their frequencies are given, मतलब वेरिएबल्स तो दिए ही हैं, उनके साथ उनकी फ्रीक्वेंसीज भी दी हैं। मीन्स जैसे सपोज यहाँ ये फोर है, अब वहाँ पर मैंने जो है उसको फिर दो पार्ट में डिवाइड किया, तो जैसे उसके अंदर मीन्स फोर की फ्रीक्वेंसी कितनी है, ऐसे सपोज नाइन की फ्रीक्वेंसी कितनी है, मीन्स वो कितनी बार रिपीट हो रहा है, कितनी बार रिपीट हो रहा है। तो ये भी जो है ग्रुप डाटा है वो टू टाइप्स का होता है, एक होती है discrete series और दूसरी होती है continuousseries. Discrete series जहाँ पर जो है रैंडम टाइप का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है, मीन्स यहाँ पर जैसे मैंने वेरिएबल्स हैं, कोई सीक्वेंस नहीं है, रैंडमली डिस्ट्रीब्यूटेड है, लेकिन वहाँ पर जो फ्रीक्वेंसी है सभी की फ्रीक्वेंसी दी हुई है। मीन्स एट है तो फोर टाइम्स है, फोर्टीन है तो थ्री टाइम्स है, सिक्स है टू टाइम्स है, तो इस तरह से क्या है। लेकिन यहाँ पर कोई सीक्वेंस नहीं है, जो डिस्ट्रीब्यूशन है बिल्कुल रैंडम है ना, क-, कोई न, न, हम कहें एक जो गैप है वो भी निश्चित नहीं है, कुछ भी हो सकता है, ठीक। मीन्स हमने, अ, जैसे, अ, कोई भी, अब यहाँ पर क्या मैंने तो वेरिएबल और फ्रीक्वेंसी डायरेक्टली मेंशन किए हैं, मीन्स आपको जो सम दिया हो उसमें आपको किसी भी तरह से वेरिएबल्स को दे सकते हैं और उनकी फ्रीक्वेंसी बताई जा सकती है। तो हम जब यहाँ पर मेंशन करते हैं तो उसको मेंशन करते हैं। सबको देखने हैं कि डिफरेंट एज ग्रुप के बच्चे कितने कितने हैं। सपोज हमको सपोज डाटा कलेक्ट करने को कहा गया और उसमें कहा गया कि आपको एक पर्टिकुलर क्लास के अंदर देखने, देख कर आना है कि किस किस एज ग्रुप के बच्चे कितने हैं। तो सपोज एट ईयर, अब यहाँ पर यदि मैंने मेंशन, तो हमको यहाँ लिखना पड़ता एज इन ईयर्स और ये फ्रीक्वेंसी हो जाती है। तो सपोज ये एट ईयर्स होता है, एट ईयर्स के फोर हैं, फोर्टीन ईयर्स के थ्री हैं, सिक्स ईयर के टू हैं। तो इस तरह से मैंने ये different age group suppose mention किए। तो यहाँ पर मैंने यही बताने की कोशिश की है, तो जो age group that is variable X हो गया, तो यहाँ वेरिएबल है और उसकी कितनी फ्रीक्वेंसी है वो मैंने यहाँ मेंशन की है। बट continuousseries में क्या होता है, एक जो ग्रुप डाटा continuousseries में हम देखें वहाँ पे एक classinterval होता है और जो एक रेगुलर बेस पे होता है, जैसे zero to ten, ten to twenty, twenty, वो कुछ भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है जो हमको डाटा दिया गया है वो हमारे किस, आ, उसमें मिनिमम वैल्यू क्या है और हाईएस्ट वैल्यू क्या है। तो जो classinterval है वो डिटरमाइन हम उसी बेस पे करते हैं कि हमको जो या classinterval यदि दिए गए हैं तो ठीक है, बट यदि नहीं दिए गए हैं और डाटा बहुत बड़ा है तो हम उसको classinterval में कन्वर्ट करेंगे। और classinterval जो हम, अ, कन्वर्ट करेंगे वो उसी बेस पे करेंगे कि हमारा जो डाटा की लोएस्ट वैल्यू क्या है और हाईएस्ट वैल्यू क्या है। अब लोएस्ट और हाईएस्ट वैल्यू हम देख के उसमें कितने कितनी रेंज के हमको classinterval बनाने हैं, तो लोएस्ट कम से कम थ्री का डिफरेंस होना ही चाहिए और मैक्सिमम ट्वेंटी का डिफरेंस मान के चलते हैं, क्योंकि अदरवाइज़ क्या है फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा यदि किसी डाटा के अंदर आ जाती है तो फिर कैलकुलेशन थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। तो जनरली जो है हम, अ, classinterval इसी बेस पे करते हैं और B.Sc लेवल पर जनरली classinterval आपको दिए हुए होते हैं। तो classinterval जैसे सपोज मैंने यहाँ मेंशन किए हुए हैं और उनकी फ्रीक्वेंसी, तो उनकी फ्रीक्वेंसी क्या है इस तरह से। तो जो डाटा है हमने एनालाइज कर लिया कि किस तरह का डाटा है। मीन्स सपोज केवल हमें इस तरह का डाटा दिया है that is individual data और अनग्रुप डाटा। यदि डाटा इस तरह से दिया है that is discrete series, group data है लेकिन discrete series का है, मतलब डिस्क्रीट में डिसकंटिन्यूस, कोई कंटिन्यूएशन नहीं है यहाँ पर, रैंडम डिस्ट्रीब्यूशन है। दूसरा है continuousseries जहाँ पर जो है एक रेगुलर इंटरवल के साथ हमें डाटा दिया गया है। तो इस तरह से सबसे पहले हमने एनालाइज किया। अब हमें कौन सा मेथड कहाँ पर अप्लाई किया जाएगा ये देखना होता है। तो मैंने यहाँ पर जैसे formula for calculation of mean for individualseries mention किया है। इसके भी कॉमनली जो यूज़ किए जाते हैं, हालाँकि और भी मेथड्स हैं लेकिन जो कॉमनली यूज़ किए जाते हैं direct method and shortcut method. Direct method का जो फॉर्मूला है X bar is equal to sigma X upon N, ठीक है। जहाँ, जहाँ मैंने मेंशन किया है एक्स बार इज जो है वो mean होता है, Sigma that is sign of summation, X variables और एन यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है इंडिविजुअल नंबर को। तो जैसे मैंने एक एग्जांपल जो है यहाँ पर जो है उसको फिर मैंने, अब हमें जब कैलकुलेशन करनी है तो सबसे पहला काम होता है हम डाटा को टेबुलेट करें, सारणीबद्ध करें, उसको सारणी में हमें डालना ही पड़ेगा। तो यदि कोई हमें मेंशन किया यहाँ, तो सपोज मैंने ऐसे ही जो डाटा रैंडमली लिख दिया है और उसको कैलकुलेट करके बताया, लेकिन यदि सम दिया है तो उसमें हमें सबसे पहले जो टेबल है उसके टॉप पर उसका टॉपिक लिखना पड़ेगा, शीर्षक जिसे हम कहते हैं, मीन्स हमसे उसमें किस चीज़ की कैलकुलेशन करने को कहा गया है तो वो लिखेंगे। उसके बाद सीरियल नंबर और एक्स के लिए जो भी डाटा में मेंशन है उसकी जगह हम लिखेंगे एक्स की जगह पर। फिर हम सीरियल नंबर हमने सब यहाँ पर हमारा जो डाटा का नंबर है वो टेन है, यहाँ पर मैंने वन से लेके टेन तक मेंशन किया है। उसके सामने मैंने ये जो हमारा एक्स की वैल्यूज़ हैं वो मेंशन की हैं। अब मैंने क्योंकि फॉर्मूला हमारा सिग्मा एक्स अपॉन एन है, यहाँ पर सिग्मा जो है साइन ऑफ summation है और एक्स जो है वो हमारा वेरिएबल्स है। तो जो एक्स का जब हम टोटल करेंगे तो summation हो जाएगा उसका, और टोटल हमने किया तो सिग्मा एक्स आ गया हमारे पास, तो सिग्मा एक्स की वैल्यू सेवेंटी नाइन, तो X bar is equal to seventy nine और टोटल नंबर ऑफ डाटा कितने हैं हमारे पास, that is ten, तो सेवेंटी नाइन बाई टेन, तो जो हमारा यहाँ पर मीन कैलकुलेटेड मीन आया that is seven point nine आया। तो ये तो हमारा डायरेक्ट मेथड से। अब बात करते हैं शॉर्टकट मेथड की। इसी डाटा को मैं आप कैलकुलेट करके दिखाऊंगी शॉर्टकट मेथड से। शॉर्टकट मेथड का फॉर्मूला है X bar is equal to A plus sigma D upon N. कहीं कहीं डी एक्स भी लिखा होता है, आप कंफ्यूज ना हो, डी एक्स दिया है तो भी वही है और यदि डी दिया है केवल तो भी वही एक ही चीज़ है, कोई डिफरेंस नहीं। हम डी एक्स भी लिख सकते हैं और डी भी लिख सकते हैं। अलग अलग उसके अंदर अलग अलग तरीके से बुक्स के अंदर अलग अलग तरीके से मेंशन किया है, तो आप कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो इस चीज़ के लिए, क्योंकि वहाँ फिर जैसे मैंने यहाँ D is equal to X minus A लिखा है, वहाँ डी वहाँ D X is equal to X minus A लिखा होगा। अब मैंने यहाँ पर एक्स बार जो फॉर्मूला है X bar is equal to A plus sigma D upon N. अब हम देखते हैं है क्या ये, जहाँ डी इज इक्वल टू मैंने लिखा है एक्स माइनस ए, ए है assumedmean, कल्पित माध्य, मीन्स अब भी तक तो जो हमने मीन लिया वो हमारा, हमने जो यहाँ से लिया वो इस टेबल से कैलकुलेट किया। अब हम एक कल्पित माध्य लेके चल रहे हैं और कल्पित माध्य जो है वो हम को आ, से कैलकुलेशन करके दिखाएं तो जो वैल्यू आएगी वो जो डायरेक्ट मेथड से आई है वो इससे भी आएगी। और कैसे निकालना है कल्पित माध्य वो भी मैं भी आपको बताती हूँ। तो पहले तो हम ये फॉर्मूला समझ लें। तो A plus sigma D upon N, D जो है वो क्या है एक्स माइनस ए, मीन्स हमारे पास जो वेरिएबल है उसमें से ए को माइनस करना है। अब ए कहाँ से आएगा, ए हमारा है assumedmean.
तो मैंने सबसे पहले वही काम किया है जो टेबल बिल्कुल यहाँ बनाई है, सेम इतना पार्ट तो ये सिमिलर है इसके, ठीक है। अब मुझे एज्यूम्ड मीन चाहिए, कल्पित माध्य। कल्पित माध्य मुझे यहीं से सिलेक्ट करना होगा। कल्पित माध्य हमेशा जो है उस टेबल में जो वैल्यूज़ दी हैं उन्हीं में से कोई वैल्यू होगी। अब वो कौन सी वैल्यू हो सकती है, उसके लिए हमें क्या करना है, हमें यहाँ देखना है कि जो एक्स की वैल्यूज़ दी हैं उसमें मिनिमम वैल्यू कितनी है और हाईएस्ट वैल्यू कितनी है। मीन्स मिनिमम वैल्यू यहाँ वन है और हाईएस्ट वैल्यू यहाँ फिफ्टीन है। मीन्स दोनों का जो डिफरेंस है फोर्टीन। हम इसके लिए कैलकुलेट करने के लिए, एक एज्यूम करने के लिए हम कि अप्रॉक्सीमेट वैल्यू हमारी एज्यूम मीन की क्या होगी, तो fifteen minus one divided by two, तो फिफ्टीन माइनस वन मीन्स आपका आ गया fourteen divided by two means seven. तो हम एज्यूम्ड मीन सेवन भी ले सकते हैं, एट भी ले सकते हैं। अब हमारे पास यहाँ सेवन भी है, एट भी है। एज्यूम्ड मीन हमारा इस टेबल से ही होगा, तो हमें ये देखना है कि यहाँ पर कौन सी वैल्यू है जो कि यदि हम जो मिनिमम वैल्यू है और मैक्सिमम वैल्यू उसके बीच का जो डिफरेंस देखें वो लगभग सिमिलर हो। तो हम यदि देखें फिफ्टीन और एट का डिफरेंस सेवन आता है और एट और वन का डिफरेंस भी जो है वो सेवन है। तो एट की जो वैल्यू है वो लगभग मिड वैल्यू है, क्योंकि वो डिफरेंस दोनों के बीच में लगभग सिमिलर डिफरेंस रिप्रेजेंट कर रही है। तो हमने यहाँ पर एट को सिलेक्ट कर लिया एज्यूम्ड मीन के लिए, उसी के आगे हमने उसको राउंड किया और उसके आगे हमने लिख दिया ए। अब हमारे पास क्योंकि हमें डी निकालने के लिए सिग्मा डी है और सिग्मा डी निकालने के लिए हमें पहले डी कैलकुलेट करना है और डी जो है वो एक्स माइनस ए से कैलकुलेट होगा। तो मैंने टेबल में d is equal to x minus a लिख दिया और फिर मैंने उसको इसी तरह से कैलकुलेट करना शुरू किया। मीन्स फोर माइनस, क्योंकि एज्यूम्ड मीन ए है तो ए की वैल्यू हर जगह मैंने एट रखी है, तो और ये हमारे एक्स की वैल्यू है। तो जो हमारी वैल्यूज़ ए की निकल के आई वो माइनस और प्लस कुछ भी हो सकती हैं। हमें साइन का यहाँ ध्यान रखना है, साइन को इग्नोर नहीं करना है। जैसे four minus eight means minus four, nine minus eight one आ गया, मतलब प्लस का वन है। इस तरह फिफ्टीन माइनस एट प्लस का सेवन है, ट्वेल्व माइनस एट फोर। तो यहाँ पर हम जो देख रहे हैं, अब हमने क्या करना है, सिग्मा डी निकालने के लिए हमने पहले यहाँ जितनी भी नेगेटिव वैल्यूज़ हैं उनको एक जगह ऐड कर लेना है और जितनी भी हमारी पॉजिटिव वैल्यूज़ हैं मतलब ऋणात्मक वैल्यूज़ को एक जगह कैलकुलेट कर लेना है और जो हमारी धनात्मक वैल्यूज़ हैं उनको एक जगह। तो यहाँ हम कैलकुलेट यदि करेंगे तो माइनस की जो वैल्यूज़ है वो 19 है, माइनस नाइनटीन आएगा और प्लस की वैल्यूज़ है वो 18 आएगी। तो minus nineteen, minus nineteen plus eighteen, तो प्लस माइनस माइनस हो जाता है क्योंकि, तो हमारे पास बचा माइनस का वन, तो sigma d is equal to minus का वन हमारे पास वैल्यू आ गई। अब हम फॉर्मूला में इसको पुट करेंगे, तो फॉर्मूला हमारा क्योंकि था a plus sigma d upon n, तो x bar is equal to eight plus minus one upon ten. Eight हमारा एज्यूम्ड मीन है, माइनस वन सिग्मा डी की वैल्यू हो गई और टेन हमारा जो हमारा इंडिविजुअल डाटा का नंबर है वो है टेन।
अब हम एलसीएम लेंगे, लघुत्तम जिसे बोलते हैं, तो लघुत्तम लेने के लिए हमने इसको इसके नीचे वन रख दिया क्योंकि उससे हमें जो कैलकुलेशन करना ईजी हो जाता है। हमने इसके नीचे मान लिया वन है, क्योंकि जब जिस किसकी के नीचे मेंशन नहीं है तो हम उसको वन मान के चलते हैं। अब जब हम इनका एलसीएम लेंगे तो वो टेन आएगा, टेन लिया तो अब वन मल्टीप्लाई बाई टेन तो एट्टी हो जाएगा, तो फिर उससे हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ये एट्टी हो गया, और ये तो टेन तो वन टाइम ही मल्टीप्लाई होगा, तो ये माइनस वन, यहाँ माइनस का वन था तो प्लस माइनस माइनस हो गए, तो eighty minus one upon ten तो seventy nine by ten, seven point nine. अब आप देख सकते हैं डायरेक्ट मेथड और इनडायरेक्ट मेथड या हम कहें शॉर्टकट मेथड, दोनों ही मेथड से जो कैलकुलेटेड मीन है, जो मीन की वैल्यू आई है वो सेवन पॉइंट नाइन है। और एज्यूम्ड मीन तो हम एट है, तो एज्यूम्ड मीन क्योंकि हमें टेबल से ही सिलेक्ट करना है वो हम एट या सेवन ही ले सकते हैं, लेकिन नियरेस्ट वैल्यू हमारी एट ही आ रही थी, जो कि हम देखें तो उसका जो डिफरेंस था फिफ्टीन से और वन से वो लगभग सिमिलर था। तो हम जब भी एज्यूम्ड मीन सिलेक्ट करते हैं तो वो वैल्यू हमेशा हमारी ऐसी होनी चाहिए जो लगभग जो हाईएस्ट वैल्यू है और लोएस्ट वैल्यू के में जो डिफरेंस शो कर रही है वो इक्वल हो। यदि इक्वल नहीं भी होता है तो माइनस वन टू का डिफरेंस हो हमको कंसीडर करना पड़ेगा, क्योंकि ज़रूरी नहीं, ज़रूरी नहीं है हमारे पास वो मिड वैल्यू हमारी टेबल के अंदर दी हो। सपोज़ यहाँ पर एट नहीं होता तो मैं यहाँ मीन को सेवन भी ले सकती थी, और तो भी हमारी वैल्यू जो हम कैलकुलेट करके लाते तो हमारी वैल्यू तो भी हमारी वैल्यू यही आती, उससे हमारा जो है डिफरेंस नहीं, क्योंकि यहाँ पर फिर एट की जगह जो भी वैल्यू होती वो हम पुट करते, तो वो उससे जब हम कैलकुलेशन करके लाते तो भी हमारा जो मीन है वो सेवन पॉइंट नाइन ही आता। तो जो माइनर सा जो डिफरेंस है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब हमने जो कैलकुलेशन किया तो मैंने आपका सबसे पहले जब भी हमें कैलकुलेशन करनी है, हमने डाटा को एनालाइज किया, सम को बहुत हमें कंसंट्रेटली पढ़ना है, समझना है, एनालाइज करना है, उसके अंदर यूनिट्स यदि दी हैं, सपोज मान लो आपको ब्लड प्रेशर दिया है या कुछ भी, तो उसकी कोई यूनिट है तो वो यूनिट भी हमको यहाँ मेंशन करना कंपलसरी है, अदरवाइज आपके मार्क्स यहाँ कट सकते हैं, आप एग्जामिनर है उस आपके मार्क्स काट सकते हैं। तो यूनिट का मेंशन करना, टेबल के ऊपर आपको जो उसका टॉपिक होता है, मीन्स आपसे सपोज कहा गया कि calculate the blood pressure of different peoples, तो table for the calculation of the blood pressure of peoples, आप इस तरह से जो है टॉपिक लिखेंगे उसका। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जब हम डाटा को टेबुलेट करते हैं। I think इतना आपको अब समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं जो ग्रुप डाटा है उसके फॉर्मूलेज के बारे में।
मैंने दो सीरीज बताई, discrete series, continuousseries। Formula दोनों के लिए सिमिलर है, चाहे वो discrete series हो, continuousseries हो। अब क्या चेंज आएगा जब हम इसकी, मैं अभी आपको कैलकुलेशन करके दिखाऊंगी तब आपको पता लगेगा क्या चेंजेस, मतलब हम जो है इसमें, क्योंकि हमारे पास रेंज दी है तो हम कैसे कैलकुलेशन करेंगे। तो पहले फॉर्मूला हम समझ लेते हैं। यहाँ पे X bar is equal to sigma F X upon N और सिग्मा एफ, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास ग्रुप डाटा है, हमारे पास फ्रीक्वेंसी मेंशन है, तो एन यहाँ इंडिविजुअल डाटा में हमने एन मेंशन किया था, एन भी फ्रीक्वेंसी को ही रिप्रेजेंट करता है। अब वहाँ इंडिविजुअली फ्रीक्वेंसी थी, मतलब एक एक थी फ्रीक्वेंसी सभी की, लेकिन यहाँ पर हमारे पास फ्रीक्वेंसी दी हुई है, तो हम यहाँ पर जो है उस फ्रीक्वेंसी को टोटल करेंगे, वो लिख, इसीलिए मैंने यहाँ पर मेंशन किया है, या तो सिग्मा एफ भी हम उसको लिख सकते हैं और एन से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सिग्मा एफ हमारी फ्रीक्वेंसी का टोटल होगा और एक्स वेरिएबल, तो यहाँ पर एक्स बार तो मीन हो गया, F frequency, sigma sign of summation, X variable. इसी तरह शॉर्टकट मेथड के अंदर जो फॉर्मूला हो जाता है, मतलब आपने नोटिस किया हो तो सिर्फ कितना सा डिफरेंस आया है डायरेक्ट मेथड में कि जहां पर ग्रुप डाटा है वहां पर एफ और ऐड हो गया है, यहाँ पर सिग्मा एक्स था, यहाँ सिग्मा एफ एक्स हो गया। तो यदि आप इन छोटी सी चीज़ों पे आप थोड़ा सा ध्यान दे लेंगे तो आपको फॉर्मूलेज जो हैं लर्न करना बहुत ईजी हो जाएगा। फॉर्मूला जो है आप इजीली लर्न कर पाएंगे कि क्या डिफरेंस है ग्रुप डाटा के फॉर्मूला में और इंडिविजुअल डाटा के फॉर्मूला में। केवल इतना सा डिफरेंस है कि यह एफ और ऐड हो गया है। इसी तरह हम शॉर्टकट मेथड में देखें तो X bar is equal to A plus sigma F D upon N और सिग्मा एफ। अब सेम चीज़ वहाँ जैसे मैंने यहाँ पर वो सब चीज़ें नहीं, यहाँ पर ए assumedmean है वो जो कि आपके शॉर्टकट मेथड में individualseries में भी था, D is equal to X minus A, similarly वही चीज़ है। अब हमने क्या देखा, अब यहाँ से हम कंपेयर करें तो यहाँ भी सिर्फ एफ का डिफरेंस आया है, यहाँ सिग्मा डी अपॉन एन था, वहाँ सिग्मा एफ डी हो गया, मीन्स फ्रीक्वेंसी का मल्टीप्लिकेशन और होगा यहाँ पर। तो I think ये चीज़ें क्लियर हो।
बात करते हैं ग्रुप डाटा की, और ग्रुप डाटा के अंदर जो है, अ, discrete series की कैलकुलेशंस हमें कैसे करनी है। तो मैंने इस डाटा को यहाँ पर टेबुलेट किया है। तो सबसे पहले मैंने जो कहा है कि हमारा काम होता है डाटा को टेबुलेट करना। तो मैंने यहाँ पर जो है डाटा है उसको टेबुलेट किया, एक्स की वैल्यूज़ ये लिखी हुई है, फ्रीक्वेंसी ये लिखी है। अब हमारा जो फॉर्मूला है that is sigma F X upon N और सिग्मा एफ। तो हमको यहाँ क्या निकालना है, एफ मल्टीप्लाई बाई एक्स, तो एफ इंटू एक्स किया, तो इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यूज हमारे पास आएंगी। अब सिग्मा एफ एक्स चाहिए तो सिग्मा एफ एक्स के लिए हम इनका टोटल करेंगे और जो वो वैल्यू आई है वो है 235। इसी तरह अब एन is equal to यहाँ पर सिग्मा एफ है, तो sigma F is equal to जो है इनको हम टोटल करेंगे ये 22। तो यहाँ पर ये ध्यान रखना है individualseries में डाटा जो है इंडिविजुअल होता है, हम 1 1 1 1 एक एक को काउंट करते हैं। वहाँ हमने आपने देखा था
जो मैंने आपको individualseries में बताया था वन टू थ्री फोर, तो सबके लिए वन वन वैल्यूज़ थी, इसलिए जब टोटल नंबर ऑफ डाटा जितना था उसको एन लिखा था। लेकिन यहाँ पर हम सिग्मा एफ लिखेंगे, that is total number of frequency, जो फ्रीक्वेंसी है उसका टोटल करेंगे। तो 235 डिवाइडेड बाई 22, तो जो हमारी कैलकुलेट करके वैल्यू आएगी that is 10.68। अब वही चीज़ हम शॉर्टकट मेथड से हम देख लेते हैं कैसे किया जाएगा। तो शॉर्टकट मेथड का जो फॉर्मूला है A plus sigma F D upon N और सिग्मा एफ। अब यहाँ पर हमें डी कैलकुलेट करना पड़ेगा, लेकिन पहले हमें Assumedmean देखना है, कल्पित माध्य। तो कल्पित माध्य मैंने जैसा किया है, जो हमारे पास, अ, डाटा दिया है उसी से हम सिलेक्ट करेंगे। अब ये हमारे पास डाटा है, एक्स की वैल्यूज़ हम देखें तो वो रेंज हमारी कर रही है सिक्स टू नाइनटीन के बीच में। तो हम यहाँ से एक वैल्यू सिलेक्ट करेंगे और एक वैल्यू जैसे मैंने सपोज यहाँ एट सिलेक्ट किया है, अ, हम यहाँ पर ट्वेल्व भी सिलेक्ट कर सकते थे, यहाँ पर हम फोर्टीन भी सिलेक्ट कर सकते थे। तो जब हम उनको, जो मैंने वैल्यू यहाँ एट सिलेक्ट की है, तो अब हम उसमें से D is equal to X minus A, X की वैल्यूज़ हमारे पास ये है, ए हमने एट सिलेक्ट किया है, यहाँ पर जो मेरा Assumedmean है that is eight. तो अब मैंने जब उनको कैलकुलेट किया तो मेरे पास जो वैल्यूज़ आई वो ये वैल्यूज़ आई, मीन्स एट माइनस एट जीरो, फोर्टीन माइनस एट सिक्स। तो अब हमें चाहिए एफ इंटू डी, फॉर्मूला हमारा सिग्मा एफ, एफ डी है, तो एफ इंटू डी, एफ की वैल्यूज ये है हमारे पास, डी हमने कैलकुलेट कर लिया। अब इन दोनों का जब मल्टीप्लाई करेंगे तो four multiply by zero zero, three multiply by six means eighteen, two multiply by minus two minus four, two multiply by eleven twenty two, six multiply by four twenty four, one multiply by three that is three, four multiply by minus one that is minus four. अब इनका यदि हम टोटल करें तो प्लस माइनस वैल्यूज़ को जब टोटल करके हम देखेंगे तो हमारे पास सिग्मा एफ डी की जो वैल्यू आएगी that is fifty nine. अब हम हमारे पास क्योंकि सिग्मा एफ डी की वैल्यू आ गई तो हम अब फॉर्मूले में सारी वैल्यूज़ को पुट करेंगे। तो फॉर्मूला के अकॉर्डिंग हमारा ए प्लस ए की वैल्यू हमने जो ली है वो ए एट है, तो eight plus fifty nine by twenty two, sigma F D हमारा फिफ्टी नाइन है और सिग्मा एफ की वैल्यू ट्वेंटी टू। तो एट, अब हम इसका एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम निकालेंगे that is twenty two, twenty two multiply by eight that is one seventy six plus fifty nine, तो जो हम टोटल किया two thirty five divided by two, ten point six eight. अब आप देख सकते हैं शॉर्टकट मेथड से और डायरेक्ट मेथड से दोनों से ही जो हमारा एक ही डाटा का जो हमने कैलकुलेशंस किए हैं वो हमारी वैल्यू जो है वो बिल्कुल सिमिलर आई हैं। तो ये तो discrete series के लिए। अब बात करते हैं continuousseries में। continuousseries में फॉर्मूला तो हमारा कोई चेंज नहीं हो रहा, लेकिन अब हमारे पास क्योंकि यहाँ पर classinterval होते हैं, तो एक्स की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी पड़ती है। तो यहाँ पर मैंने वही चीज़ रिपीट की है कि पहले मैंने जो अपना continuousseries का डाटा है उसको टेबुलेट किया। टेबुलेट करने के बाद मैंने उनको एक कॉलम और बनाया classinterval के बाद, क्योंकि वहाँ मुझे एक्स की वैल्यूज़ जो है पुट करनी है। एक्स कहाँ से आएगा? एक्स हमारा आएगा इनकी जो classinterval है उनकी मिड वैल्यू से, मीन जीरो टू टेन, तो जीरो टू टेन मीन्स इसका जो zero plus ten divided by two that is five, इसी ten plus twenty means thirty divided by two means fifteen. तो इस तरह से हम इन सबकी मिड वैल्यू निकाल लेंगे। मिड वैल्यू निकाल ली, फ्रीक्वेंसी हमने पुट कर दी जो ऑलरेडी हमें दी हुई है। अब डायरेक्ट मेथड के लिए हमें एफ एक्स चाहिए, तो मिड वैल्यू जो होगी वो हमारी एक्स वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर, और फ्रीक्वेंसी हमें दी है। तो हमने इनको जब मल्टीप्लाई किया तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो डाटा आया वो हमारा ये आया। यहाँ पर सिग्मा एफ एक्स की जो वैल्यू होगी वो सिक्स सेवेंटी होगी। अब हमारे फॉर्मूले में हम इस वैल्यू को पुट करेंगे तो हमारे पास, अ, जो सिग्मा एफ की वैल्यू है वो ट्वेंटी एट है। अब sigma F x upon sigma F, तो सिग्मा एफ एक्स की वैल्यू हमारी six seventy divided by twenty eight, तो हमारा जो मीन आया वो ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन टू आया। लाइकवाइज अब हम शॉर्टकट मेथड अप्लाई करेंगे, तो शॉर्टकट मेथड में मैंने जैसे कहा हम Assumedmean लेंगे और यहाँ पर Assumedmean है ट्वेंटी फाइव, क्योंकि यही मिड वैल्यू है, लगभग हमें मिड वैल्यू सिलेक्ट करनी होती है। हालाँकि मैंने यहाँ पर मिड वैल्यू सिलेक्ट नहीं की थी, लेकिन फिर भी हमारा आंसर वो ठीक आएगा उससे, क्योंकि यहाँ प्लस माइनस साइन को हम इग्नोर नहीं करते हैं तो हमारी वैल्यू जो है आ जाती है, अ, कैलकुलेट करने के बाद। अब यहाँ पर ट्वेंटी मैंने सिलेक्ट किया तो D is equal to X minus A, X की वैल्यू हमारे पास फाइव, ए ट्वेंटी फाइव, तो इस तरह से हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यूज आएंगी वो ये आएंगी। अब एफ इंटू डी, तो एफ इंटू डी, एफ की वैल्यू सेवन, ए की वैल्यू ट्वेंटी, माइनस ट्वेंटी, तो माइनस वन फोर्टी। इसी तरह four multiply by minus ten that is forty, eight multiply by zero means zero, three multiply by ten means thirty, six multiply by twenty that is one twenty. अब सिग्मा यदि हम इन सबको कैलकुलेट करें तो सिग्मा एफ डी की जो वैल्यू आएगी वो माइनस थर्टी आएगी, क्योंकि यहाँ पर जो माइनस थर्टी के हैं वो वन एट्टी हैं और प्लस के हैं वन फिफ्टी, तो हमारे पास जो रिमेनिंग होंगे वो माइनस के होंगे। अब हम फॉर्मूला के अंदर वैल्यूज़ को पुट करते हैं तो ट्वेंटी फाइव हमारा जो Assumedmean है, क्योंकि ए प्लस है तो Assumedmean रख लिया। सिग्मा एफ डी की वैल्यू हमारे minus thirty divided by twenty eight. अब हम इसको एलसीएम लेंगे तो ट्वेंटी, क्योंकि मैंने पहले ही कहा है कि हम इसके जब किसी के नीचे कोई वैल्यू नहीं दी होती है तो हम उसे वन रख देते हैं, तो वन किस जिससे क्या है कैलकुलेशन करना हमारे लिए थोड़ा सा इजी हो जाता है। अब हम एलसीएम निकालेंगे तो वो हमारा ट्वेंटी एट ही आएगा क्योंकि यहाँ तो वन है।
फिर हमने अब 28 multiply by 25 that is 700 minus, ये क्योंकि ये माइनस के हैं तो प्लस माइनस माइनस हो गया, ये 30 क्योंकि वन टाइम ही मल्टीप्लाई होगा, तो हमारा जो वैल्यू आई 670 डिवाइडेड बाई 28। और यहाँ भी आपने देखा हो तो 670 डिवाइडेड बाई 28 ही आया था। यहाँ भी मीन हमारे जो कैलकुलेटेड कैलकुलेट करके वैल्यू आई 23.92। अब आप देख सकते हैं शॉर्टकट मेथड से और डायरेक्ट मेथड से जो है सेम वैल्यू आई है। तो अब आप ये चीज़ समझ गए होंगे कि हम किसी भी मेथड को अप्लाई करें, जो हमारी वैल्यूज़ हैं वो सेम ही आएंगी। मेथड यहाँ पर मैटर नहीं करता है, यहाँ हम एक जो हम पैटर्न फॉलो कर रहे हैं वो हमारा ठीक होना चाहिए। सही तरीके से यदि हम करेंगे तो डायरेक्ट मेथड हो चाहे शॉर्टकट मेथड हो, दोनों ही मेथड से जो हमारे आंसर हैं वो सेम होंगे। पर्टिकुलर जैसे यदि हम जिस भी सम के लिए अप्लाई करें, mean individualseries के लिए है, ग्रुप डाटा में discrete series है या continuousseries है। I think आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में, अ, अपना कमेंट ड्रॉप कर दीजिए, मैं आपको क्लियर कर दूंगी। Thank you so much.